दोस्तों लास्ट वीक मैंने एक नया microblogging प्लेटफॉर्म threads पर वीडियो बनाया था, जिसमें यह बात किया था कि क्या-क्या उसके फीचर्स हैं और कैसे उस ऐप को यूज करेंगे। उसी को लेकर हमारे कुछ व्यूअर्स ने पूछा है कि threads vs Twitter दोनों में क्या डिफरेंसेस है। तो आज हम इसी के बारे में डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि threads और Twitter में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस हैं, परफॉर्मेंस के मामले में भी, फीचर्स के मामले में भी। और डिटेल में आज हम इस वीडियो में threads वर्सेस फीचर्स पर बात करने वाले हैं। तो चलिए बारी-बारी से इन सारे पॉइंट्स को देखते हैं। तो दोस्तों देखिए, threads microblogging प्लेटफॉर्म जो कि मेटा नेटवर्क की तरफ से है, कहिए तो mark zuckerberg ने इसे लॉन्च किया है। इसे आते ही Twitter का बड़ा ही यूजर्स में बहुत ज्यादा गिरावट देखने को मिला है। जाहिर सी बात है कि मेटा नेटवर्क में बहुत सारे यूजर्स हैं एज कंपेयर टू Twitter. तो मेटा नेटवर्क के सारे यूजर्स धीरे-धीरे थ्रेड ऐप को ज्वाइन कर रहे हैं और Twitter को धीरे-धीरे छोड़ रहे हैं, क्योंकि थ्रेड ऐप भी कहीं ना कहीं Twitter की तरह ही एक microblogging प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप Twitter की तरह ही पोस्ट कर सकते हैं, रीपोस्ट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। ये सारे फीचर्स आपको इसमें मिलते हैं। अब चलिए बात करते हैं कि threads vs Twitter दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। तो differences number one, character limit. Twitter पर आपको कैरेक्टर का जो लिमिट मिलता है पर ट्वीट, वो होता है 280 कैरेक्टर्स पर ट्वीट। इससे ज्यादा कैरेक्टर का आप एक नॉर्मल Twitter अकाउंट से ट्वीट नहीं कर सकते। वहीं दूसरी तरफ अगर threads app में देखा जाए तो वहां पर आपको 500 कैरेक्टर्स तक का लिमिट मिलता है एक पोस्ट करने का, कहिए तो थ्रेड ऐप्स में एक ट्वीट करने का। Number two, account sign up. आपको Twitter पर अकाउंट बनाने के लिए अकाउंट साइन अप करने का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ थ्रेड ऐप में आपको कोई अकाउंट बनाने का या साइन अप करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, बल्कि आप अपने existing Instagram account user credential को ही यूज करके आप थ्रेड ऐप में लॉगिन कर सकते हैं। वहां पर आप कोई दूसरा या सेपरेटली कोई अकाउंट साइन अप नहीं कर सकते हैं Twitter की तरह। नंबर थ्री, कस्टम यूआरएल यानी कि यूजर नेम। तो जी हां, आपको Twitter पर कस्टम यूआरएल सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है, यूजर नेम बदलने, चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन वहीं threads app में आपको यह ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं मिलता, क्योंकि आप instagram के एग्जिस्टिंग अकाउंट को ही यूज करके साइन अप करते हैं थ्रेड ऐप में। तो इसीलिए अगर आप यूजर नेम चेंज करना चाहते हैं, अगर आप कस्टम यूआरएल चेंज करना चाहते हैं, तो फिर आपको अपने instagram ऐप में जाकर के अपना यूजर नेम चेंज करना पड़ेगा, देन ही आपके थ्रेड ऐप में यूजर नेम चेंज होगा, क्योंकि आपके जो प्रोफाइल होता है उसका सारा इंफॉर्मेशन instagram के अकाउंट से ही सिंक होकर के सारा का सारा इंफॉर्मेशन थ्रेड ऐप में दिखाता है। नंबर फोर, Trending button at home page. तो देखिए, Twitter पर आपको एक ट्रेंडिंग का भी टैब मिलता है जिस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि उस समय क्या कुछ ट्रेंड कर रहा है हमारे देश में या फिर पूरी दुनिया भर में। लेकिन ये वाला ट्रेंडिंग ऑप्शन आपको थ्रेड ऐप में देखने को नहीं मिलता है, यानी कि आप थ्रेड ऐप में ये नहीं जान पाते हैं कि हमारे देश में अभी क्या कुछ ट्रेंड कर रहा है, किस चीज पर लोग ज्यादा चर्चा कर रहे हैं या फिर दुनिया भर में कौन सी टॉपिक पे लोग ज्यादा चर्चा कर रहे हैं, क्या कुछ ट्रेंड कर रहा है। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको थ्रेड ऐप में नहीं मिलता है, लेकिन Twitter पर मिलता है। Number five, following button at user profile. जी हां, आपको Twitter पर दो तरह के यूजर प्रोफाइल पर ऑप्शंस मिलते हैं। नंबर वन होता है फॉलोअर्स, जहां पर नंबर लिखा होता है कि कितने लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, और दूसरा ऑप्शन होता है फॉलोइंग्स, जहां पे नंबर लिखा होता है कि आप कितने लोगों को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन ये जो फॉलोइंग वाला ऑप्शन है ये थ्रेड ऐप के यूजर प्रोफाइल पर नहीं दिखाता है, वहां पर सिर्फ और सिर्फ आपको फॉलोअर्स दिखाता है, फॉलोअर्स के नंबर्स दिखाते हैं। और फॉलोइंग्स देखने के लिए आपको फॉलोअर्स के नंबर पर क्लिक करते हैं, उसके बाद आपको वहां पे सेकंड ऑप्शन मिलता है जो कि फॉलोइंग का लिस्ट होता है, लेकिन यूजर प्रोफाइल पर नहीं मिलता है। नंबर सिक्स, वीडियो लिमिट। तो Twitter पर आपको वीडियो पोस्ट करने का जो लिमिट होता है वो दो मिनट ट्वेंटी सेकेंड्स का, यानी कि लगभग ढाई मिनट की वीडियो आप Twitter पर पोस्ट कर सकते हैं। लेकिन वहीं थ्रेड ऐप पर आपको ज्यादा ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि पांच मिनट तक की वीडियो आप थ्रेड ऐप पर पोस्ट कर सकते हैं। यानी कि Twitter के मुकाबले थ्रेड पर आप डबल टाइम का वीडियो पोस्ट कर सकते हैं। नंबर सेवन, ब्लू बैज यानी कि ब्लू टिक। तो Twitter पर आज के डेट में ब्लू टिक अगर लेना होता है तो उसके लिए हमें सब्सक्रिप्शन लेना होता है, मंथली पेमेंट करना होता है। लेकिन ऐसा थ्रेड ऐप में नहीं है। थ्रेड ऐप में जो ब्लू टिक होता है वो ऑटोमेटिकली instagram वाला ही अपीयर हो जाता है। यानी कि अगर आपके instagram अकाउंट पर ब्लू टिक मिला हुआ है तो वो ब्लू टिक ऑटोमेटिकली आपके थ्रेड ऐप में भी दिखाने लग जाएगा। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि instagram अकाउंट की जो अकाउंट इंफॉर्मेशन होता है वो सारा का सारा इंफॉर्मेशन थ्रेड ऐप सिंक करता है साइन अप करने के बाद। तो ब्लू टिक भी आपके instagram अकाउंट वाला ही थ्रेड ऐप में दिखाता है। थ्रेड ऐप में आपको किसी भी तरह का कोई एक्स्ट्रा पेमेंट, किसी भी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन Twitter पर आज के डेट में सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, ब्लू टिक कंटिन्यू रखने के लिए मंथली पेमेंट करना पड़ता है ब्लू टिक कंटिन्यू रखने के लिए। नंबर एट, ट्वीट ड्राफ्ट। तो देखिए, Twitter पर आपको ट्वीट ड्राफ्ट करने का ऑप्शन मिलता है, लेकिन आपको ये ड्राफ्ट का ऑप्शन थ्रेड ऐप में नहीं मिलता है। लेकिन जल्द ही ये थ्रेड ऐप में भी आने वाला है, लेकिन अभी फिलहाल ये ऑप्शन कहिए तो ये फीचर थ्रेड ऐप में अवेलेबल नहीं है। अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, जो कि एंगेजमेंट से रिलेटेड है। पॉइंट नंबर नाइन है एवरेज लाइक्स। तो Twitter पर आपको एवरेज लाइक्स जो देखने को मिलते हैं वो होता है 4.9, लेकिन वहीं थ्रेड की बात करें तो वहां पर लगभग आपको 31.4 लाइक्स देखने को मिलते हैं, यानी कि Twitter के मुकाबले सिक्स टाइम्स ज्यादा लाइक्स आपको थ्रेड ऐप पर देखने को मिलता है। अब बढ़ते हैं आखिरी और नंबर टेन की तरफ। तो नंबर टेन पर है एवरेज कमेंट। तो Twitter पर आपको एवरेज कमेंट जो 0.4 देखने को मिलता है, वहीं आपको थ्रेड ऐप पर एवरेज कमेंट 4.3 देखने को मिलता है, यानी कि Twitter के मुकाबले थ्रेड ऐप पर आपको 11 टाइम ज्यादा कमेंट्स देखने को मिलते हैं, एवरेज कमेंट्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये था Twitter वर्सेस थ्रेड, यानी कि Twitter और थ्रेड में क्या फर्क है फीचर्स के मामले में, एंगेजमेंट के मामले में, पोस्ट करने के मामले में, वीडियो पोस्ट करने के मामले में। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इससे रिलेटेड अगर फिर भी कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग सब शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।